गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं vikash parmar एक बार फिर आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो बच्चों, ये साइंस का पार्ट टू लेके आया हूं आप लोगों के लिए, जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है, सूखे फल जिसकी कलियों को मसाले के रूप में इस्तेमाल किया जाता है वो लौंग होती, क्लोव्स होती है। अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ कि मसालों के रूप में दो चीज़ों का प्रयोग होता है, एक तो लौंग का होता है, एक दालचीनी का होता है। दालचीनी में तो छाल का प्रयोग होता है मसाले के रूप में, और लौंग में कलियों का प्रयोग होता है मसाले के रूप में। और लौंग जो होती है वो एरोमेटिक होती है, भोजन में सुगंध देने के काम आती है ये। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ इलायची जो है उसमें बीज, बीजों से बनती है इलायची। केसर जो होता है वो कश्मीर में मिलता है, सबसे ज़्यादा केसर तो वर्ल्ड में ईरान में मिलता है, लेकिन भारत के अंदर कश्मीर के अंदर मिलता है। और कई बार पूछ लिया जाता है कि जो केसर है वो करेबा में पाया जाता है। करेबा ये आइलैंड होते हैं जो जम्मू कश्मीर के अंदर पाए जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आते हैं हम। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, पुष्प विहीन पौधों को कहते हैं। तो पुष्प विहीन जो पौधे होते हैं वो क्रिप्टोगेम होते हैं, और जो पुष्प के साथ होते हैं उनको फेनरोगेम कहते हैं। ठीक है, ये प्लांट किंगडम को दो भागों में बांटा गया है, क्रिप्टोगेम और फेनरोगेम। क्रिप्टोगेम की अगर मैं एग्जाम्पल की बात करता हूँ, क्रिप्टोगेम के एग्जाम्पल की, तो उसके अंदर थैलाफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा फाइटा आता है। फिर से सुन लो, थैलाफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। थैलाफाइटा वो पौधे होते हैं जिनका तना जो होता है वो सॉफ्ट होता है, और इस वर्ग के पौधों को सामान्यतः शैवाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? शैवाल। और अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करता हूँ तो इसके अंदर एक तो एल्गी हो गया, एक फंगी हो गया, एक स्पाइरोगारा, एक कारा, ये सारे के सारे थैलाफाइटा वर्ग के एग्जाम्पल है। और अगर ब्रायोफाइटा के बारे में बात करते हैं तो ब्रायोफाइटा को प्लांट किंगडम का उभयचर कहा जाता है, अर्थात ये पानी में, पानी में भी रहते हैं और स्थल पे भी रहते हैं। और ब्रायोफाइटा के बारे में अगर मैं बात करता हूँ, इसके एग्जाम्पल की बात करूँ तो इसमें एक तो होता है मांस, एक तो क्या होता है बच्चों, एक तो होता है मांस होता है, और एक होता है मार्केशिया, मार्केशिया, ये है ब्रायोफाइटा के एग्जाम्पल। और अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ ब्रायोफाइटा के बारे में, ये जो पौधे होते हैं ये तने और पत्तों जैसी संरचना में विभाजित होते हैं। तना और पत्ता होता है, इनमें जड़ नहीं होती, ये चीज़ याद रखना। और इनमें जल परिवहन के लिए ऊतक नहीं पाए जाते, मतलब जाइलम और फ्लोएम वगैरह इसके अंदर नहीं पाए जाते। और अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ टेरिडोफाइटा के बारे में बात करता हूँ, टेरिडोफाइटा, तो इसके अंदर पत्ता भी होता है, जड़ भी होती है और तना भी होता है। ठीक है, तीनों भागों में विभाजित होते हैं टेरिडोफाइटा। और इसके एग्जाम्पल की बात करता हूँ तो मैं मार्सेलिया, फर्न और हॉर्सटेल, ये तीन एग्जाम्पल है इसके बच्चों टेरिडोफाइटा के। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, दुनिया का सबसे लंबा पौधा कौन सा होता है? तो दुनिया का सबसे लंबा पौधा है यूकेलिप्टस। क्या है? यूकेलिप्टस।
और सबसे छोटा अगर पौधा पूछ लिया जाए तो सिकोया होता है, सिकोया, सिकोया, ये सबसे छोटा। अगर मैं आप लोगों से नेक्स्ट पॉइंट करता हूँ, टेक्टोना जो है वो इनकी लकड़ी बहुत हार्ड होती है। टेक्टोना पौधों की लकड़ी बहुत हार्ड होती है, इसलिए इसका यूज फर्नीचर वगैरह बनाने में किया जाता है। बांस जो है वो एक प्रकार का घास होता है, ठीक है। अल्फा अल्फा जो है वो मेडिकल में यूज होता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने का काम होता है इसका, अल्फा अल्फा का, ठीक है। उसके बाद लाइकेन अगर वायुमंडल में दिख रहे हैं तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मतलब लाइकेन जो होते हैं वो वायु प्रदूषण के सूचक होते हैं। जहाँ पे लाइकेन की मात्रा होगी वहाँ पे एस ओ टू की मात्रा कम होगी, सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा कम होगी, इसलिए लाइकेन अच्छे हैं। मतलब जहाँ पे लाइकेन होगा वहाँ पे वायु प्रदूषण बहुत कम होगा। और एस ओ टू जो है वो अम्लीय वर्षा के लिए रिस्पॉन्सिबल गैस भी है। अम्लीय वर्षा के लिए रिस्पॉन्सिबल गैस है सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। लाइकेन जो होता है इसके अंदर सहजीवी संबंध होता है, सिम्बायोटिक रिलेशन होता है, ये दो चीज़ों से मिलके बनता है, कवक और शैवाल से, ठीक है। और दूसरी मैं बात करता हूँ लाइकेन किससे प्राप्त होते हैं? लाइकेन लिटमस पेपर से प्राप्त होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आते हैं हम। पेड़ के तनों में रहने वाले जानवर जो है वो क्या कहलाते हैं? तो वृक्षीय कहलाते हैं। कई बार ओरेबियल इसको इंग्लिश में कहते हैं, वृक्षीय, ठीक है। और जो हवा में उड़ते हैं उसको उड़नशील कहते हैं, वोलेंट कहते हैं। और जो पानी में रहने वाले जीव उनको एक्वेटिक्स कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो ये क्वेश्चन आ ही गया, इस पौधे की छाल का उपयोग मसाले के रूप में किया जाता तो दालचीनी। मसाले के रूप में मतलब छाल का प्रयोग मसाले के रूप में पूछे तो दालचीनी। और जो आपका लौंग था वो मैंने बता दी कलियां, उसमें कलियों का यूज होता मसाले के रूप में। क्लोव में ये फ्लावर बड होती है, फ्लावर बड भी पूछ सकता आपसे। नीम का पानी जो है वो सीड से निकाला जाता है, नीम का पानी उसके बीजों से प्राप्त किया जाता है। और नीम का वैज्ञानिक नाम है अजाती, अजादी रेक्टा इंडिका वैज्ञानिक नाम है इसका। आरबीआई के लोगों के पीछे पाम ट्री का लोगो है, ये चीज़ भी याद रखना आप लोग। उसके बाद मिश्रित पत्तियों वाला एक पौधा बता दो, मिश्रित पत्तियों वाला। देखो इस तरीके की जो पौधा होता है वो मिश्रित पत्तियों वाला पौधा होता है और इसका एग्जाम्पल है नारियल, ठीक है। और यहाँ पे मैंने बता दिया पीपल का वैज्ञानिक नाम, तो पीपल का वैज्ञानिक नाम है फाइकस रेलिजियोसा, फाइकस रेलिजियोसा। उसके बाद है फूल गोभी के पौधे में उपयोगी भाग, मतलब फूल गोभी का खाने वाला भाग कौन सा होता है? तो विकसित पुष्पक्रम होता है, विकसित पुष्पक्रम फूल गोभी का खाने योग्य भाग होता है। तने तीन प्रकार के होते हैं, स्टीम, वायवीय, अर्धवायवीय और भूमिगत तने। तो जो अदरक है वो अंडरग्राउंड स्टीम है, बोले तो भूमिगत तना है, ठीक है। तो अगर आप लोगों से पूछ ले कि अदरक क्या है, जड़, पुष्प, तना, तो तने तना आंसर दोगे दो, दोगे आप लोग उसका, ठीक है। और अंडरग्राउंड स्ट्रीम अगर नहीं पूछी तो इसे राइजोम भी कहते हैं, राइजोम भी पूछ सकता है कि राइजोम का संबंध किससे, अदरक से, ठीक है। तने मैंने क्या बताए हैं, भूमिगत तने की बात अगर मैं करता हूँ तो ये तीन प्रकार के होते हैं, स्तंभकंद, परकंद, शल्ककंद। स्तंभकंद, परकंद, शल्ककंद। स्तंभकंद का एग्जाम्पल है आलू ओल, तो इसका मतलब आलू और ओल क्या है, तना है, और तना भी किस प्रकार का, भूमिगत तना। परकंद के एग्जाम्पल की बात करता हूँ तो मैं अदरक, हल्दी, केला, फरन। अदरक, हल्दी, केला, फरन, ये परकंद के एग्जाम्पल है। तो पेपर में अगर पूछ लिया जाए कि अदरक क्या है तो कह देना तना, हल्दी क्या है बोल देना तना, केला क्या है तना, फरन क्या है तना। उसके बाद शल्ककंद के एग्जाम्पल है प्याज और लहसुन। तो ये भी अगर पूछ लिया जाए कि इनमें से अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड स्टीम कौन सी है तो आप लोग बता देना प्याज और लहसुन भी अंडरग्राउंड है और ये शल्ककंद में आता है, ये याद रखना। ऑयल सीड्स के लिए क्रांति कौन सी है, येलो रिवोल्यूशन। ऑयल सीड्स के लिए क्रांति कौन सी है, येलो रिवोल्यूशन, तिलहन खाद्य, ठीक है। धनिया जो है उसका कौन सा भाग खाने योग्य होता है पूछ लिया जाए तो धनिया का खाने योग्य भाग होता है पत्तियाँ और सूखे फल। लौंग आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला मसाला है फ्लावर बड, बता चुका हूं मैं आपको। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आते हैं हम। आशीष, आशीष जो है, आशीष ये रेजिन फ्लूइड निकलता है इससे। आशीष से क्या निकलता है, रेजिन फ्लूइड, ये मतलब एक प्रकार का आशीष जो होता है वो नस, नशा करने के लिए यूज होता है आशीष का प्रयोग, ठीक है। आशीष हुआ, चरस हुआ, गांजा हुआ, भांग हुई, ये सारे के सारे नशीले पदार्थ हैं। तो आशीष से रेजिन फ्लूइड निकलता है और इसे पत्तियां और स्त्री पुष्प गुच्छ से प्राप्त किया जाता है। मतलब आशीष को कई बार आप लोगों ने देखा होगा ना, कई, ए, मतलब पत्तों का यूज करते हैं और हथेली के ऊपर रगड़ते हैं, उससे वो मिलता है। तो आशीष को, आशीष की अगर पत्तियां और उसका स्त्री पुष्प गुच्छ, अ, से हमें आशीष प्राप्त होता है, ये चीज़ याद रखना। और इस पौधों में रेजिन ग्लैंड होती है, रेजिन ग्लैंड जिसे ट्राइकोम कहते हैं। अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ आशीष और चरस, आशीष और चरस, आशीष तो बता दिया पत्तियां और स्त्री पुष्प गुच्छ का यूज होगा, और चरस के अंदर पत्तों को रब किया जाता है, पत्तों का यूज होता है, ठीक है। उसका रेजिन निकाल कर चरस बनाया जाता है। और गांजा जो होता है उसमें फ्लावर यूज होते हैं, फूल यूज होते हैं गांजा बनाने के लिए। और भांग में पत्ते यूज होते हैं, भांग में पत्ते यूज होते हैं। तो कई बार आप लोगों ने बाहर लोगों को देखा होगा भांग को की पत्तियों को रग-, भांग बनाने के लिए पत्तियों को रगड़ना पड़ता हाथों से, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही है बच्चों, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, तब तक दुआओं में याद रखना। धन्यवाद।